SUBSCRIBE कीजिए Sumit Online Classes को और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। Sumit Online Classes के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट अगर हम चौदह नंबर क्वेश्चन की बात करें, ए बी क्या है, पार्टनर है। ए क्या लगाता है, वन लाख की कैपिटल लगाता है, बी साठ हजार कैपिटल लगाता है। तो ए है और बी है, दोनों पार्टनर है। ए लगाता है वन लाख और बी कितना लगाता है, सिक्सटी थाउजेंड लगाता है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना देना है, सिक्स परसेंट, और बी को क्या देनी है, सैलरी देनी है thirty three thousand per month. तो अगर हम बात करें सैलरी किसको मिलनी है, ये बी को मिलनी है, कितनी मिलेगी, तीन हजार रुपये पर मंथ। तो बारह महीने कितनी हो जाएगी, छत्तीस हजार, thirty six thousand. Profit for current year before interest and salary, ना तो हमने इंटरेस्ट काटा है और ना ही हमने सैलरी पे की है। इंटरेस्ट किसको मिलेगा, ये पार्टनर को, तो काटना नहीं था, हमारा काम है काटना, आपका काम नहीं है, आपका काम है सिर्फ नेट प्रॉफिट को बताना। इंटरेस्ट हम खुद काटेंगे, सैलरी हम खुद काटेंगे बी को, ठीक है ना। कितना दिया है, अस्सी हजार, ठीक दिया है। Profit and loss appropriation account बना दो। तो क्या बनाएंगे, profit and loss appropriation account हम बना देंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, टी शेप में अकाउंट बनाओ। ये किसके लिए बना दिया, अमाउंट के लिए। ये किसके लिए बना दिया, अमाउंट के लिए, ठीक है। और ये क्या बना दिया आपने, पर्टिकुलर, और ये भी क्या बना दिया, पर्टिकुलर्स, ठीक है जी। अगर हम बात करें सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, नेट प्रॉफिट। तो यहाँ क्या लिखेंगे, बाय नेट प्रॉफिट, कितना आया, एट्टी थाउजेंड। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्या क्या देना हमें, एक तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है और एक सैलरी देनी है। तो स्टार्टिंग में क्या लिखेंगे, टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, किसको देना है, ये ए को देना है और बी को देना है। ए को कितना देना है, एक लाख लगा रखी है, कितने परसेंट से देना है, छह परसेंट से, तो कितना हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें सेकंड का कितना हो जाएगा, सेकंड का हो जाएगा हमारा छत्तीस हो जाएगा, क्योंकि साठ हजार है तो छत्तीस हो जाएगा। दोनों टोटल मिला कितना हो जाएगा, नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। फिर क्या देनी है, सैलरी। सैलरी किसको देनी है, बी को, तो क्या लिखेंगे, बीज कैपिटल। कितना डालना है सैलरी के अंदर, थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो डाल देंगे थर्टी सिक्स थाउजेंड। नेक्स्ट क्या लिखा है हमारे को, उसके बाद कुछ नहीं दे रखा है कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आपकी क्या रहने वाली है, तो हम किस रेशो में डिवाइड करेंगे, वन रेशो वन के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। नेक्स्ट क्या करेंगे, profit transfer to partner capital account, किसके बीच में, ए के बीच में और बी के बीच में। इसको थोड़ा लंबा खींच लेते हैं।
यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका एट्टी थाउजेंड, ठीक है। यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा आपका एट्टी थाउजेंड, ठीक है। अब ए को कितना मिलेगा और बी को कितना मिलेगा, क्योंकि कितना अमाउंट बचा है हमारे पास, टोटल था हमारे पास एट्टी थाउजेंड, इसमें से कितना चला गया, एट्टी थाउजेंड की बात करें तो इसमें से कितना चला गया, नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एक चला गया, और इसमें से छत्तीस हजार एक चला गया, तो हमारे पास कितना बचा, हमारे पास बचा thirty four thousand four hundred. और अब इसको कैसे करना है, इक्वल रेशो में बांटना है, तो डिवाइड कर दो टू से, तो कितना आ जाएगा आपका सत्रह हजार दो सौ और सत्रह हजार कितना आ जाएगा दो सौ, दोनों के अकाउंट में चला जाएगा और ये कितना हो जाता है। उसके बाद क्या बनाएंगे हम, पार्टनर का कैपिटल अकाउंट। मांगा नहीं है लेकिन फिर भी बना देंगे, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। ये किसका बना दिया आपने, बी का, ये किसका बना दिया, ए का। ऐसे यहाँ बना दो एक ए का और एक बी का, ठीक है। ये ए का बना दिया, ये बी का, ये ए का और ये बी का, और ये पर्टिकुलर और ये भी पर्टिकुलर, ठीक है ना। यहाँ पर क्या लिखोगे, सबसे पहले कैपिटल कितनी लगा रखी है, एक लाख और साठ हजार। सबसे पहले क्या लिखोगे, by balance brought down B D, कितना वन लाख और कितना है सिक्सटी थाउजेंड। उसके बाद आपको क्या मिला, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिला, तो यहाँ क्या लिखेंगे, बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कितना मिला आपको, एक को तो मिला सिक्स थाउजेंड और सेकंड को कितना मिला थ्री पॉइंट सिक्स थाउजेंड। और क्या मिला इसको, बी को क्या मिली, सैलरी मिली, तो यहाँ क्या लिखेंगे, इसको थोड़ा लंबा खींच लेते हैं क्योंकि अमाउंट ज्यादा है हमारे पास। यहाँ क्या लिखेंगे, बाय सैलरी, कितनी बी को मिली थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। नेक्स्ट क्या मिला हमारे को, प्रॉफिट मिला, कहाँ से, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन से। नेक्स्ट क्या करोगे, by profit and loss appropriation, कितना मिला हमारे को, सत्रह हजार दो सौ, सत्रह हजार दो सौ और सत्रह हजार दो सौ, ठीक है, ये अमाउंट मिला। अब इसको और तो कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा, तो इसको टोटल कर देते हैं, ठीक है जी, इसको भी टोटल कर देते हैं। और यहाँ क्या लिख देंगे, टू बैलेंस सी डी, क्योंकि निकाला कुछ नहीं है, ना ही हमसे कुछ चार्ज हुआ है। तो कितना आ जाएगा लास्ट, अगर हम बी की बात करें तो sixty thousand plus three thousand six hundred plus thirty six thousand plus seventeen thousand two hundred, तो ये आ जाएगा हमारे पास fifty three thousand two hundred. यहाँ क्या आ जाएगा fifty three thousand two hundred. अगर नेक्स्ट की बात करें, ये कितना है one lakh, one lakh plus six thousand plus seventeen thousand two hundred, ये आ जाएगा हमारे पास One lakh twenty three thousand और ये टू हंड्रेड, तो हमारा यहाँ कितना आ जाएगा one lakh twenty three thousand और ये टू हंड्रेड, ये हमारा बैलेंस शीट के अंदर आ जाएगा। यहाँ भी सेम अमाउंट लिख लेना। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन था। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सुझाव या कोई शिकायत है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।